नमस्कार, मैं Basanti Sahu mom's kitchen में आपका स्वागत करती हूँ।
मैं इस चैनल में आपके लिए बहुत ही इजी और यूनिक रेसिपी लेकर आती हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और वीडियो बनाने के लिए। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई रेसिपी लेकर आऊँ तो सबसे पहले वो आपको मिले।
आज हम सीखेंगे Munga bhaji ke paratha कैसे बनाते हैं। मुनगा भाजी इस प्रकार की होती है, इसे कहीं मोरिंगा बोला जाता है, कहीं सहजना बोला जाता है, कहीं सहजन बोलते हैं। इस प्रकार से कोमल पत्ती तोड़कर उसे हमें साफ कर लेना है। एक एक कली करके इसे पत्ती को अलग कर लेना है और यदि कोई डंठल बच गया हो तो उसे भी साफ करके अलग कर लेंगे। मुनगा भाजी को सबसे पहले हम एक बर्तन में पानी ले लेंगे और धो लेंगे। ये ऊपर ऊपर तैरने लगता है, फिर भी हमें धोना ज़रूरी है और अच्छी तरह से इसे साफ करके निकाल लेंगे। मुनगा भाजी खाना हमारे सेहत के लिए बहुत लाभकारी है, बीपी वालों के लिए, शुगर वालों के लिए और ख़ास करके घुटना दर्द, कमर दर्द के लिए। तो इस प्रकार से हमें एक बर्तन में गर्म पानी कर लेना है और उसमें उबालने के लिए डाल देना है। मुनगा भाजी को बिना उबाले भी एक पराठा बना के बताएंगे और उबाले वाला भी, दोनों तरीके से आप बना सकते हैं। उबाल के बनाएंगे तो और जल्दी से अच्छा से पकता है पराठा। तो इस प्रकार से उबल गया है, अब इसे ठंडा होने देंगे और ठंडा होने पर एक ग्राइंडर में इसे पीसना है। तो ले लेते हैं, जार ले लेते हैं और उसमें डाल देंगे और इसे पेस्ट बना लेंगे। मुनगा भाजी का पेस्ट बनाने के बाद में हम देखिए इस प्रकार से पेस्ट बन गया है मुनगा भाजी का। और तीन कप लगभग हम यहाँ पर आटा ले लेंगे, आप अपने परिवार के हिसाब से ले सकते हैं। अब सभी पेस्ट को इसमें डाल देंगे। आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच नमक, वन फोर्थ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, सभी को डाल के मिक्स कर देंगे। और इसे मिक्स करने के बाद में जो जार में पानी है उस उसमें डाल के, पानी डाल के उसमें भी गूँथेंगे, उसका उपयोग कर लेंगे। तो चलिए जार का पानी भी डाल देते हैं और गूँथने का यूज कर लेते हैं। और इसे आटा को गोल गोल घुमाते जाना है। इस प्रकार से गोल गोल घुमाते जाएंगे तो आटा के हर एक कण पानी सोखता है और एक ही दिशा में अच्छे तरह से घुमाते रहना है। और ऐसे ही घुमाते घुमाते हमारा आटा दो मिनट के अंदर तैयार हो जाता है।
और हाथ में थोड़ा सा पानी ले लेंगे और एक बार और इसे थोड़ा सा दबा देंगे और इसे आधा घंटा के लिए ढक के रख देंगे। आटा तैयार हो गया है। आटा को बहुत सख्त नहीं रखना है, ना बहुत ज़्यादा ढीला नहीं रखना है। अब इसे ढक के रख देते हैं। आटा थोड़ा सा आधा घंटा बाद में हल्का सा टाइट लगता है, लेकिन एकदम ज़्यादा टाइट ना हो ताकि पराठा अच्छा से बने, सॉफ्ट रहे। थोड़ा सा घी डाल के इसको और अच्छी तरह से अब इसको मसल के अच्छी तरह से आटा तैयार करना है। इस टाइम पे हमें आटा को अच्छी तरह से गूँथना है। और अब इसे अलग-अलग बराबर मात्रा में पीस बने, इसलिए इसे बराबर टुकड़ा करके सभी को रख लेंगे और इसे गोला भी बना लेंगे। और गोला बनाने के बाद में इसे दबा के इस प्रकार से तैयार करके रख लेंगे सभी को, ताकि हमें पराठा बनाने में आसानी हो। अब अब गैस में तवा या फ्राई पैन चढ़ा देंगे और बेलना चौकी ले लेंगे। बेलना चौकी में अब आटा के पैथन के लिए आटा ले लिए हैं, चाहे तो आप घी या तेल में भी बना सकते हैं पराठा को बेल के। यहाँ मैं आटा का यूज कर रही हूँ। अच्छे से बनता है पराठा, फिसलता है बेलने में। इस प्रकार से हमें ले लेना है और पहले गोला में इसे बेल लेंगे जैसे रोटी के आकार है। और गोला ही बनाना चाहते हैं पराठा तो तैयार है, और यदि तिकोना बनाना चाहते हैं तो इस प्रकार से फोल्ड करके हम पराठा तैयार कर लेंगे। और बेलते वक्त हमें ध्यान रखना है कहीं पतला कहीं मोटा नहीं होना है, क्योंकि बराबर रहता है तो पकने में भी आसानी होता है, नहीं तो कहीं पतला पकेगा, कहीं जल्दी पकेगा, कहीं जल जाएगा। तो इसलिए हमें बराबर बेल के तैयार करना है। अब हमारा पराठा बेल के तैयार हो गया है। तो चलिए इसमें घी डाल देते हैं एक चम्मच, और घी को फैलाने के बाद में पराठा को डाल देंगे। अब ऊपर से भी हमें घी डालना है और इस प्रकार घी को फैलाने के बाद में इसे पलट देंगे और ऊपर को भी अच्छी तरह से हमें पकाना है। इस प्रकार से पलट पलट के पराठा को अच्छी तरह से पका लेना है। देखिए पराठा फूलने लग गया है। और पराठा रोज़ नहीं खाएंगे तो हफ्ते में कम से कम एक आध बार खा ही सकते हैं। ये हेल्दी पराठा बन रहा है, Munga patti डला हुआ है। और बीपी शुगर वालों के लिए तो रामबाण है, और जिनका घुटना दर्द है उनके लिए भी अच्छा है। और जो डिलीवरी हुए रहते हैं उन महिलाओं के लिए बहुत हेल्दी है, उनको भी घुटना दर्द, कमर दर्द की प्रॉब्लम नहीं आती है। अब बारी है कच्चा तुरंत पीसे हैं इसको बिना उबाले और बिना उबाल के उस पेस्ट से आटा गूँथ के तैयार कर लिए हैं और इसका भी पराठा बनाएँगे। इसमें थोड़ा गर्म पानी, गुनगुना पानी से गूँथ लेंगे तो पराठा आसानी से बन जाता है। और हमें आटा को बहुत ज़्यादा टाइट नहीं रखना है, मुलायम रखना है। देखिए अब ये भी तैयार हो रहा है और इसे एक बार फोल्ड करेंगे, दोबारा फोल्ड कर देंगे और थोड़ा सा आटा का पैथन लगा के इसे भी पराठा के आकार देके बेल लेंगे। और इसमें भी मोटा पतला का ख्याल रखना है, सभी तरफ से हमें बराबर बेल के तैयार करना है। देखिए अब इसमें भी घी डाल के डाल दिए हैं और ऊपर से घी लगा देंगे। जब चारों तरफ किनारे चिपकने लगता है तभी हमें पलटना है, इससे पराठा अच्छी तरह से फूलता है। अब एक किनारे से पलटा लगाएंगे तो सभी तरफ फूलने लग जाएगा। इस प्रकार moringa paratha देखते ही देखते तैयार हो गया है और हेल्दी पराठा। आपने अभी तक मेथी पराठा, पालक पराठा खाए होंगे, लेकिन इस प्रकार से moringa paratha बनाएंगे, munga bhaji ke paratha भी बोल सकते हैं छत्तीसगढ़ में, क्योंकि हम लोग मुनगा बोलते हैं। और इसे केला आलू के सब्जी में इस प्रकार से सर्व कर रही हूँ। आप चाहे तो कोई भी सब्जी के साथ सर्व कर सकते हैं, या टमाटर फ्राई, चटनी या दही के साथ भी इसे खा सकते हैं। यह पराठा बहुत ही स्वादिष्ट बना है और आप अपने घर में ज़रूर बनाएं। और यदि मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और यदि मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।